हम है हैप्प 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 है थपड़ पड़ेगा हेंरी तुम्हें पता है ना हच पील थेखनी की?. मुझे थापी पोस नहीं देखना है मुझे अजी बेरवुफ देखना है एंँ?" ओणी हेंरी हेंरी समझे तुम, तुम हापी हेपोस देखो गया और मैं कुछ नहीं सुनना चाहती नहीं मॉमा कहती है फ़पे हिटोष्हपी हिपोष sincerely क्यों में पूम्हें चन्या नाचू चैनंक और मॉमा कहती है फ़पे हिपोर स्सक्रान डातिते हैं और द॑ तो ये मॉम को कैसे पता अधगतार को यहापी हिपोज असल में वेरवुल्स ही है हिपोज नहीं नहीं यह जूट है हाँ यही सच है सरा सोचो मेरे भाई तुमने कभी हापी हिपोज को रात में देखा है नहीं तो पर वो इसलिए क्योंकि मुझे रात को टीवी देखने अलावड नहीं है नहीं पीटर वो इसलिए कि रात में वो बन जाते है अजीब वेरवल्फ एसा ही है हम है अजीब वेरवल्फ हम तुम्हें खा जाएंगे टाइम है छोटे भाई की बान बजाने का प्यारे वेरवल्फ के साथ हेंडरी पीटा सोने जाओ जा रहा हूं मामा एक्सक्यूस मी हेंडरी मुझे ब्रेश करने जाना है हैंडरी तुम एक बुख पर रहे हो इसे बंद करने का मन ही नहीं कर रहा है किस बार मैं है ये प्रोमिस करो तुम किसी को नहीं बताओगे प्रोमिस करता हूं इसका नाम है वेरवल्फ के बारे में जो भी जान सकते हैं वो सब को जाने सच में ये मैंने पापा की लाइबरी से उठाई है ये बच्चों के पढ़ने की चीज नहीं है सच में और क्या पता है ये असली वेरवल्फ को पहचाना सिखाती है तुम्हारे बाल ऐसे कब से बन गया ऐसे मतलब कैसे हैंडरी मतलब ऐसे बाल ये देखो यहां लेखा है अ एसे बाल होना क्या सच में क्या तुम्हें कोई और भी निशानी दिख रही है वो एक तो शायद देखते हैं अजीब वेरवल्फ बनने की दूसरी निशानी है हाथ पर खुझ ली तीसरी निशानी है चमकते हुए दात तुम दोनों ने आप तक ब्रश किया या नहीं दात ब्रश कर लो पीटर उने और चमकाव सोने का टाइम हो गया मेरे गुल गपपे मामा क्या मैं आपको अलग सा अलग रहा हूँ अलग नहीं तो तुम तो अभी मेरे प्यारे गुल गपपे हो वो तो मैं हूँ उपर मेरे बाल वैसे तुमारे बाल थोड़ी से अजीब तो हो इसलिए हमें नहीं कट्वाना पड़ेगा गुद नाइट पजामा टाइट टूंट लिट तामस्कीटिस बाइट राइट मैं वेवुल्फ मनता जा रहा हूँ आजाओ हैंड्री मुझे तुमसे बात करनी हैं किस बारे में पीटर लगता है मैं करजी बेवुलफ बनता जा रहा हूं इसमें लिखा तो है कि इससे बचै जा सकता है पर जडरा मुश्किल है क्या लिखा है जींगाला migrant दोजी फैश्य काली घाटी के जिंगा लाला पेर से जिंगा लाला जूस जिंगा लाला जूस काली घाटी के जिंगा लाला पेड़ से पर हम इतने रात को काली घाटी जाएंगे कैसे हेंडरी अरे छोटो हेंडरी है तो क्या डर है हां लेकिन जूस के बतले मैं लोंगा दो रुपए दो रुपए अब अगर तुम्हें Come on, Henry! मैं वही कहने वाला था और मेरा जवाब है नहीं आराम से बस थोड़ा सा बर्फ ही तो है ओ हो बर्फ इसलिए तो आज हम जल्दी उठे हैं गुद मानिंग बाहर क्या हाल है बड़ा बनाओ इसे और भी बड़ा बनाओ और बड़ा बनाओ इससे भी बड़ा बुरा हाल है बहुत बुरा हाल मुझे तो नहीं लगता अच्छा हुआ तुम स्कूल के लिए तैयार हो गए, Henry हमें आभी निकलना होगा पर आज तुम स्कूल नहीं जाने वाला है ना चलो, Henry तुम्हें स्कूल जाना ही होगा हम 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 अपना ख्यार रखना यह तो अच्छी बात है अंकल तुम्हें छोडने आते हैं हाँ हाँ पर आज तुम्हें स्कूल तो आना ही नहीं चाहता था मुझे भी नहीं आना था, Henry पर ममी ने कहा अगर तुम स्कूल गए ना इसका मतलब है तो लड़को तुम दोनों यहीं रुक जाओ तुम दोनों कहां जा रहे हो हम तो स्कूल जा रहे हैं और कहां इस रास्ते से नहीं जा सकते जाओ वहां से जाओ कुत्या आज तुम्हें थे स्कूल आने के लिए बेताब था सची, क्यों? क्योंकि मुझे दूस्तों के साथ बर्फ में खेल लेगा बॉघा मिलता है हां, तुमारी बात तो बिलकुल सही है विलियम पर अब हम लोग बर्फ में नहीं खेल पाएंगे किस ने कहा? मैंने कहा मेरा मतलब हमने कहा और उसके लिए हमने सही कपड़े नहीं पहने हैं सही कपड़े मतलब? इसका मतलब बच्चो तुमने सही कपड़े नहीं पहने हैं स्कूल रूल्स के मताबिक बर्फ गिरी हो तो कोई भी स्टूड़न नहीं खेल सकता क्यों? आई बात समझ में जब तक सारे स्टूडन्स सही कपड़े नहीं पहन ले दे, समझ गया है? पर मैंने तो पहनी है, और इसे स्कार्फ पहना है इसने टूपी पहनी है, और हाँ, उसने भी बट तुमारी टूपी का है? ऐसा क्यों? हम सबने सही कपड़े पहने है, सर बिल्कुल नहीं हाँ में पहने है, देखिए टूपिया और स्कार्फ मुझे नहीं देख रहा ये मेरी टूपी है, मेरी भद्धी टूपी, जो मैंने अभी पहनी है नहीं देख रहा है, सुनो हैंडरी, रूल्स रूल्स होते हैं और ये भी एक रूल है पर वर कुछ नहीं हैंडरी है तो है, नहीं तो नहीं कुछ नहीं हैंडरी अगर बगर तो जरा भी नहीं रहने दो हैंडरी, चलो हम दोनों अंदर चलते हैं गुद मॉर्निंग बच्चों आज की असेंबली में मिस्टर सॉंगिंग्टन स्कूल के रूल्स के बारे में बात करने वाले हैं कुछ नए रूल्स हैं मैं यहां पहले आया था जूट मन बोल, मन से तो मैं ही यहां पहले आया था मुझे ब्रश करना है हाँ, मुझे भी तो ब्रश ही करना है मुझे टूथपेस्ट चाहिए हाँ, कीडे, मुझे भी टूथपेस्ट चाहिए मुझे इसकी सादा जरूरत है और मुझे कीडा बुलाना बंद करो तुम्हें क्यू जरुवत मेरे दाथ तुझसे बड़े है पर तुम्हारा दिमाग तो छोटा है क्या कहा? कुछ नहीं और तुमने अब तक तुम्हारा ब्रेक्फिल्स नहीं किया सब कहा? हाँ काम हो गया क्या मौम गुद मॉर्निंग गीडे थपड़ पड़ेगा हैंरी गुद मॉर्निंग हैंरी अपना होमवग रहे हो बेटा नहीं मौम मैंने अपना होमवग गलराद को ही किया था मैं तो एक जोकर की ड्राइंग बनाने की कोशिश कर रहा हूं एहाँ बहुत अच्छे पीटिर हेंड्री थपड़ लगीगा हेंड्री हॅण थपड़ लगेगा हेंड्री मैंने चारख्या जाआ मैं तो सिफ कॉनफिक्स ले रहा था तो तो तुम्हें कउनसी पैकट्थ ध्यान से उठाना चाहिए था हेंड्री हाँ शायद हेंरी चलो, बहुत हुआ हेंरी जाओ जाकर ब्रश करो पर मैंने ब्रशक कर लिया तो फिर जाकर कोई अच्छा काम करो ठीक है मैं चलता हूह और जाकर अतनी गुलेल्टी कर लेता हूँ बहुत दिनों से उसे चलाया नहीं है हेंरी तुप रहने का टाइम हो गया है हेंड्री और तुन ये चानते हो नहीं नहीं जानता और चुप रहने का टाइम क्या होता है चुप रहने का टाइम तब होता है जब हम लकडी की सीडिया चड़कर अपने बिस्तर पर चले जाते हैं संझे हम दोनों भाई कैसे हो सकते हैं क्या मैं शांती से टीवी नहीं देख सकता क्लास क्लास जीरो में शांती कहा है हाँ बिल्कुल नहीं है तो क्या मैं कुछ और देख सकता हूं? कुछ एच्यूकेशनल जैसे गुप फॉर यूर ग्रीन्स वैसे मैं एक दिन एक आर्टिकल बढ़ रही थी जिसमें लिखा था तुम्हारे लिए टीवी देखना एकना बुरा भी नहीं है ठीक है तू फॉर्टी सेवन नंबर चैनल लगा लो सैंक्स कीडे जब हम दनिय के बारे में सोचते हैं अमेशी हद्रक और करणी पते के बारे में भी सोचते हैं माह क्या शो है अगली बार से ऐसा नहीं करने दूगा हेंरी चीए चीए मैं करम आवाज में सुनूगा हेंरी तुम्हारा पैर मेरी तरफ है तेरा मतलब क्या है तेरी तरफ तुम इस सोफे पर मेरी साइट पर आ गए हो। नहीं नहीं आया, मैं अभी अपनी साइट में हूँ। और अगर तुमने बटर और हनी का सही कॉम्बनेशन यूद लिया। मॉम। तो खानी में मज़ा आने से। क्या हुआ राजा बेटा। राजा बेटा। हेंडरी सोफे पर मेरी तरफ आ जाता है। हेंडरी, हेंडरी। सारी माम, मैं सोच रहा था मड़र और हनी को मिक्स करके क्या मनता है। क्या कहा। मॉम। सारी पीचा, इस कपड़े को बीच में रखकर सोफा आधा-धा बाट देते हैं। ठीक है। अब तुम दुनों को अपनी अपनी साइंस पता है। ओ, थांक्स, माम। तो मेनी सदा ये है के इतना उत खाना जिसे मुश्किल हो जाया पचाना। हेंडरी। हम्व? ओ हां, थांक्स, माम। लफी। हेंडरी, ये तेरी बिली है। ये मेरी बिली नहीं है, नहीं है। हेंडरी, मैं तुम्हारी जाए।